सर जब भी कोई फ्रेंड या कोई भी आता है हमारे पास तो वो अपनी प्रॉब्लम्स लेके आता है तो हमारे पास उसका क्विक सोल्यूशन होता है, उसकी बातों को लेके, उसकी बातों को बेस बना के हम उसका क्विक सोल्यूशन दे देते हैं। लेकिन जब बात अपनी बारी आती है कि हमारे, हम, हमारे साथ कोई प्रॉब्लम होता है तो हम फंस जाते हैं वहाँ पे, हमें समझ में नहीं आता है कि हम करें तो क्या करें। तो इस सिचुएशन को कैसे डील करें?
आप में से कोई है जो जवाब देना चाहेंगे?
हम सामने वाले को बता रहे तू ये कर ले तू वो कर ले पर हम उसकी जगह पर नहीं है। हमारा माइंड तब भी कहीं ना कहीं चल रहा होता है कि ठीक है कोई नहीं। मतलब बहुत ज़्यादा हम उसके तरफ़ से नहीं सोच पाएँगे। जितना हम अपने लिए कर लेंगे दूसरे के लिए नहीं कर पाएँगे।
तो आप ये कहना चाह रहे हैं कि हम सामने वाले को अगर हमारी सलाह गलत भी है तब भी दे देते हैं, क्योंकि उसका आउटकम कुछ भी हो, कल को मरा तो वो मरा, हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, है ना?
हाँ सर ऐसा होता है। हाँ।
मतलब आप ये कहना चाह रहे हैं कि हम गलत सलाह भी दे देते हैं, मतलब ज़्यादा सोचते नहीं है उसके आउटकम के बारे में, जो भी मन में आता है उसको बोल देते हैं कि किसी का मान लो बहुत सीरियस अफेयर चल रहा है, अरे छोड़ देना क्या,
यस सर ऐसा ही हो हाँ। क्योंकि हम नहीं है ना सर उसकी जगह। बोल देते हैं कि कौन सा मेरा मेरा कुछ जा रहा है। मेरा कौन सा कुछ जा रहा है ऐसा सोच के मतलब ज़्यादातर लोग ऐसे ही करते हैं।
राइट, हाँ, दिस इज़ वन रीजन. और बताइए।
इमोशंस को हम लोग साइड में नहीं रख पाते हैं क्योंकि अगर दूसरे को अ, दूसरे को कुछ बताना हो तो उस समय इमोशंस नहीं आते बीच में।
हाँ, फॉर एग्जाम्पल आप दोनों कहीं पर जॉब करते हैं, आप और वो इंसान जो आपसे सलाह मांग रहा है, और उसने आकर के कहा कि मेरे को ये प्रॉब्लम आ रही है, मैं जॉब छोड़ दूं क्या? तो आप उसको कहोगे हाँ छोड़ देना, क्या फर्क पड़ता है। लेकिन अगर खुद छोड़ने की बारी आएगी तो
तो पहले सोचेंगे कि अगर इस अगर पैसे नहीं आएँगे तो क्या करेंगे क्योंकि उससे कनेक्टेड रहता है सारा कुछ।
राइट, और उसको क्या बोलेंगे अगर वो कहेगा ये बात कि अगर पैसे नहीं आए तो मैं क्या करूंगा,
वो कहेगा तू तो ये कर लेगा तू वो कर लेगा तू ये ऐसे ही ये सोच रहा है।
मतलब उसको हम कुछ भी बोल के अपना पीछे छुड़ाएंगे ताकि वो बंदा हमारा सर ना खाए। और हम खुद की जब बारी आएगी तो हम बहुत ही बारीकी से सोचेंगे कि ये करने के क्या प्लस माइनस है और नहीं करने के क्या प्लस माइनस है। तो यहां पर दो फैक्टर्स आ रहे हैं। एक है जब हम किसी और को सलाह देते हैं तो हम ज्यादा सोच समझ करके नहीं देते हैं, कुछ भी बोल देते हैं, सामने वाला भाड़ में जाए आपको क्या फर्क पड़ता है, दैट इज वन. सेकंड कि जब आप खुद अपने आप को कोई सलाह देते हैं तो उसमें इमोशंस बीच में आ जाते हैं, जो गलत नहीं है पूरी तरह से, क्योंकि हो सकता है कि जो आप डिसीजन लेने वाले हैं वो लेने में आपको बहुत डर लग रहा है, तो उस डर के पीछे कोई एक्चुअल रीजन है कि अगर वो डिसीजन आपने लिया, फॉर एग्जांपल जॉब छोड़ने का, तो एक्चुअल में आपको नहीं पता कि अगले महीने आप अपने बच्चों के स्कूल की फीस कैसे दोगे या क्रेडिट कार्ड्स के बिल इतने बढ़ चुके हैं वो कैसे दोगे। तो वो कोई हवा में नहीं है डर, किसी भूत प्रेत से आप नहीं डर रहे हो, रियल प्रॉब्लम है जिससे डर रहे हो। तो करना क्या चाहिए, चाहे किसी और को सलाह दो चाहे खुद अपने आप को सलाह दो, आराम से ठंडे दिमाग से बैठ करके एक प्रॉब्लम का सॉल्यूशन निकालना चाहिए। मतलब मैं ये नहीं कह रहा कि उसको गलत सलाह दो और खुद को सही सलाह दो, नहीं, हमेशा सही सलाह दो। अगर कोई भी आकर के आपसे कोई बात कर रहा है या कर रही है और वो डिसीजन बहुत बड़ा है, छोटा मोटा है तो फर्क नहीं पड़ता, बट अगर वो डिसीज़न बहुत बड़ा है तो आराम से बैठो, समझो कि उसकी क्या प्रॉब्लम है, उसके माइंड में क्या आ रहा है। उसको समझ करके, जैसे अभी मैं आप लोगों से समझ रहा हूँ, अब मुझे नहीं पता था इस क्वेश्चन का ये आंसर निकल करके आने वाला है, लेकिन स्टेप बाय स्टेप हम आगे बढ़े तो हर एक पर्सपेक्टिव से चीज़ों को समझने की कोशिश कर रहे हैं, जो हो सकता है आज से पहले पूरी दुनिया में इस तरीके से इस प्रॉब्लम को किसी ने नहीं देखा होगा।
राइट।
आप जाकर के किसी और से पूछोगे, कोई और है यहाँ पर बैठा हुआ है, वो क्या कहेगा, अच्छा ये होता है तो ठीक है, इसके पीछे जो रीजन है वो ये है कि आप जब किसी और को सलाह देते हो तो आप डिटैच होकर के देते हो, उसमें आपके इमोशंस बीच में नहीं आते हैं, तो आप सही सलाह देते हो। लेकिन जब खुद की बारी आती है तो इमोशंस बीच में आ जाते हैं, इस वजह से आप सही डिसीजन नहीं ले पाते हो। कि कितना सुपरफिशियल लेवल का आंसर है। ये आंसर सुनने में आपको बड़ा अच्छा लगेगा कि हाँ मेरे को मेरी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मिल गया। बहुत ही बेकार सॉल्यूशन है ये। इसमें बहुत सारे फैक्टर्स को हमने कंसिडर नहीं किया, उसको इग्नोर कर दिया। जैसे एक बहुत बड़ा फैक्टर ये है कि क्या जो इमोशंस हैं वो बुरे हैं क्या, बिल्कुल ही बेसलेस हैं क्या, क्या उसके पीछे कोई रियलिटी है इमोशंस के पीछे, या साइकोलॉजिकल फियर्स हैं। देखो, एक होता है एक्चुअल फियर, एक होता है साइकोलॉजिकल फियर। तो अगर किसी और को सलाह दे रहे हो तो वहाँ पर भी समझो और ब्रेक डाउन करो चीजों को। अब आप कहोगे उसमें मेरा क्या फायदा है, अरे आपका यह फायदा है, अगर आज आप उसको अच्छे से गाइड कर रहे हो तो कल खुद को भी अच्छे से गाइड कर पाओगे। मतलब हम क्या कर रहे हैं, हम दो एक्सट्रीम्स में ऑपरेट कर रहे हैं। जब कोई और हमारे पास सलाह लेने आता है तो बहुत ही घटिया लेवल की सलाह हम फटाफट से दे देते हैं उसको, बिना डिटेल में समझे कि उसकी लाइफ की एक्चुअल में प्रॉब्लम क्या है, कि वो किस स्टैंड पॉइंट से क्या पूछ रहा है या पूछ रही है। हम कुछ भी सलाह दे देते हैं जल्दीबाजी में। तो एक हो गया जल्दीबाजी में हमने कुछ भी सलाह दे दी, और जब खुद की बारी आती है हम कोई डिसीजन ही नहीं ले पाते हैं। तो दोनों ही गलत हो गया ना। मैं क्या कह रहा हूँ, चाहे कोई और हो चाहे आप खुद हो, हमेशा हर पहलू को देख करके सोच समझ करके फिर डिसीजन लेना चाहिए। मतलब उसमें प्रैक्टिकलिटी का भी रोल है, इमोशंस का भी रोल है, डिजायर का भी रोल है, फियर का भी रोल है, रिस्क एनालिसिस भी है, वेरी इंपॉर्टेंट। क्योंकि जब भी कोई बड़ा डिसीजन होता है तो साथ में बड़ा रिस्क होता है। अगर कोई रिस्क नहीं है तो वो छोटा डिसीजन है, तो वो कर लो, चाहे खुद हो चाहे किसी और की बारी हो। बट अगर कोई बड़ा डिसीजन है तो बड़े लेवल पे सोचना पड़ेगा। अब सवाल उठता है ऐसे सोचते कैसे हैं, अपनी थिंकिंग को ऐसा कैसे बनाएँ कि अगर कोई प्रॉब्लम है तो हम उसकी हर साइड को देख पाएँ। या ये कह लो हर साइड को तो कोई भी नहीं देख सकता, because thought by its very nature is limited, लेकिन जितना हो सके एक प्रॉब्लम को हम ज्यादा अच्छे से समझ सके फिर उसका सोल्यूशन निकाले। तो ऐसा कैसे होता है? ऐसा होता है क्वेश्चंस पूछने से, आंसर देने से नहीं।
आपने कभी नोट किया होगा, अगर मेरे से कोई कुछ पूछता है या पूछती है तो मैं पलट करके उनसे क्वेश्चंस पूछता हूँ। पहले मैं समझता हूँ प्रॉब्लम को, फिर कुछ बोलता हूँ। और शुरू शुरू में ये काम आपको लिख करके करना है। यानी अगर कोई इंसान आपके पास सलाह लेने के लिए आया या फिर अगर आपको खुद के लिए कोई डिसीज़न लेना है तो एक पेपर पेन लो, उसमें इधर लिखो प्लस, इधर लिखो माइनस, कि इस डिसीज़न को लेने के क्या प्लस है, क्या माइनस है। उसके साथ में बैठो। उस इंसान के लिए वो डिसीज़न बहुत इंपॉर्टेंट है। दो मिनट में मत बोलो उसको कुछ भी करने के लिए, हो सकता है उसकी पूरी लाइफ खराब हो जाए। और फिर धीरे धीरे क्या होगा, अगर आप इस तरीके से काम करने लग गए, यानी लिख करके अपने माइंड को क्लियर करने लग गए, तो धीरे धीरे आपकी माइंड में ही प्लस माइनस एकदम से आ जाएँगे। प्रैक्टिस की बात है, इस तरह की हमारी प्रैक्टिस नहीं है। हम लोग क्या गलती करते हैं कि अगर कोई हमारे पास में आता है सलाह लेने के लिए तो फटाफट से सलाह दे देते हैं, चाहे उसका हमको कोई नॉलेज है या नहीं है, एक्सपीरियंस है या नहीं है। जैसे कोई आया कि ये बिजनेस करना चाहिए, अब आपको बिजनेस के बारे में एबीसीडी भी नहीं पता, नहीं नहीं ये बिजनेस तो बेकार है, हो सकता है वो बिजनेस बहुत बढ़िया हो। या फिर कोई आया कि मेरे माइंड में बिजनेस आइडिया आ रहा है, मैं कर लूं क्या? हाँ हाँ कर ले कर ले, बहुत बढ़िया है। आपको क्या पता बिजनेस के बारे में, क्यों बोल रहे हो, क्यों जवाब दे रहे हो? उसको बोलो भाई एक काम कर, मेरे कॉन्टैक्ट में ये है या तेरे कॉन्टैक्ट में ये है, इनको बिजनेस के बारे में पता है, चल हम दोनों मिल करके उनके पास चलते हैं और पहले हम इस बिजनेस प्लान को जो तेरे माइंड में है लिख करके इसके प्लस माइनस निकालते हैं अपने स्टैंड पॉइंट से, फिर उनके स्टैंड पॉइंट से समझेंगे, फिर डिसीजन लेंगे कि करना चाहिए नहीं करना चाहिए, करना चाहिए तो कितना पैसा लगाना चाहिए। तू कह रहा है कि इसमें बीस लाख रुपए लगेगा, क्या कोई ऐसा तरीका है कि दो लाख में काम हो जाए ताकि रिस्क कम हो जाए? क्योंकि अगर ये बीस लाख चला गया तो फिर तू आगे क्या करेगा? तो कभी भी किसी को गलत सलाह मत दो जिंदगी में। गलत सलाह क्या होती है? गलत सलाह सिर्फ यह नहीं होती है कि आप जानबूझ करके उसका कुछ बुरा कर रहे हो। गलत सलाह यह भी होती है कि बिना एक प्रॉब्लम को समझे आप किसी को सलाह दे रहे हो। मैं आपको प्रैक्टिकल एग्जांपल देता हूं। कोई आपकी फैमिली में या आपके फ्रेंड सर्कल में बीमार है, उसका मानो पेट खराब हो गया है या खांसी जुकाम है, कुछ भी है, आप जाओगे फटाफट से जा करके उसको सलाह दे दोगे, भाई ये ले ले ठीक हो जाएगा, बेस्ड अपॉन what कि मैंने ये लिया था मैं ठीक हो गया था, तो तू भी लेगा तो तू भी ठीक हो जाएगा। अरे उसकी प्रॉब्लम और आपकी प्रॉब्लम सेम है क्या? तो आपने क्या किया, एक इंसान को गलत सलाह दे दी। आपकी नीयत गलत नहीं है, लेकिन आपकी ये जो सलाह है ये बेवकूफी भरी है। और जब हम दूसरों के साथ ऐसे करते हैं तो एक स्टेज ऐसी आ जाती है कि हम खुद के साथ भी यही करने लग जाते हैं। टाइम खराब चल रहा है, किसका नहीं चल रहा है पहले तो मुझे ये बता दो। पैसे की दिक्कत है, किसको नहीं है ये बता दो। रिलेशनशिप्स की दिक्कत है, घर में कलेश होते हैं, किसके नहीं होते हैं ये बता दो। शादी के बाद अगर एक छत के नीचे रहते हैं तो हेल्थ के लेवल पे प्रॉब्लम्स चल रही है, एक के बाद एक आ रही है, किसके नहीं आ रही है बता दो आज के टाइम में। तो जब ऐसी दो चार चीजें हो जाती हैं किसी की लाइफ में तो हम उल्टी सीधी सलाह उसको देने लग जाते हैं, कुछ तो हुआ है।
या तो किसी की नज़र लगी है या कहीं किसी ने कुछ कर दिया है। क्या कभी ऐसा हुआ तू घर के बाहर निकला हो और कहीं कोई हरी मिर्च है, ये वो नींबू वींबू कहीं कुछ? हाँ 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 एक बार हुआ था। चाहे कोई बंदा भेलपूरी खा रहा था, उसमें वो करके उसने फेंक दिया। हाँ हाँ एक बार हुआ तो मेरा पैर भी पड़ गया था। बस यही चक्कर है। चल तू एक काम कर, तू वहाँ जा, देख सब ठीक हो जाएगा। अभी कैसी सलाह है? क्या समझदारी वाली सलाह है या बेवकूफ़ी भरी सलाह है? तो जब आप ऐसी बेवकूफ़ी भरी सलाह औरों को देने लग जाते हो, और हमारे आसपास में भरे पड़े हैं ऐसे लोग, तो एक दिन आप खुद भी ऐसे ही हो जाते हो, आपको पता भी नहीं लगता है। एक झूठ को बार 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 बोलते रहो, वो कब सच हो जाएगा आपके लिए आपको पता भी नहीं लगेगा। आप सच और झूठ के बीच में फर्क ही नहीं कर पाओगे। तो चाहे आप खुद हो चाहे कोई और है, बिना सोचे समझे कुछ भी नहीं बोलना है। अगर आपके पास में उस क्वेश्चन का आंसर नहीं है, उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन नहीं है, तो चुप हो जाओ। आप लोग मेरी वीडियोस देखते हो तो आप लोगों को पता नहीं है, ये सेशन मेरा एक्चुअल में होता है, जैसे आज का ये जो सेशन है ये होगा करीबन एक घंटे का। अपलोड कितने मिनट का होता है? हार्डली पंद्रह मिनट बीस मिनट। क्यों? क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जहाँ पर मैं दूर से ही हाथ जोड़ देता हूँ। मैं कहता हूँ भाई ये मेरी फील्ड से रिलेटेड नहीं है, मेरे पास में इस क्वेश्चन का कोई जवाब नहीं है। ये नहीं कि कोई भी कुछ भी पूछ रहा है और मैं बकवास करता चला जा रहा हूँ। अगर मेरे पास में जेन्युइन उसका कोई आंसर होता है तो मैं देता हूँ, और अगर नहीं होता है तो नमस्ते कर देता हूँ दूर से ही।